नमस्कार प्यारे बच्चों, Bsc Maths GENESIS classes में आपका स्वागत है। बच्चों आज हम लोग सांतत्य का क्वेश्चन और करने वाले हैं। हमने पिछले क्लास में भी आपको हमने बताया था, है ना, क्वेश्चन किस प्रकार बनता है। आज भी हम क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए जल्दी से शुरुआत करते हैं। बच्चों आपको दिख रहा होगा आपके स्क्रीन पर, दर्शाइए निम्नांकित फलन x is equal zero पर संतत है। फलन आपको दिया है f x is equal one plus two x to the power one by x, x not is equal zero, e square x is equal zero. क्या क्या दिया है? तो सबसे पहले तो आप डेफिनेशन के बारे में देखिए। आपको दिया है बच्चों, देखिएगा पहले डेफिनेशन लेते हैं। एफ जीरो इज इक्वल कितना दिया है? ई स्क्वायर दिया है। अब यदि आप वाम हस्त सीमा और दक्षिण हस्त सीमा, लेफ्ट limit और राइट limit यदि आप ले आते हो f zero is equal e square, तो हम कहेंगे कि यह संतत है। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं right limit zero plus f of x. इसका मतलब क्या होता है बच्चों? Limit h tends to zero, f कितना जीरो प्लस एच। अब देखो आपको दिया है f x is equal one plus two x to the power one by x, x not equal zero. इसका मतलब not equal zero का मतलब हमने बताया है आपको कि एक्स लेस देन जीरो और x is greater than zero दोनों इसमें शामिल होगा। और इस तरीके से हम इसके लिए उपयोग करने वाले हैं limit h tends to zero, one plus कितना two h to the power कितना वन बाई एच। अब बच्चों आप ये जो फार्मूला है ये मैं साइड में राइट कर देता हूं, limit x tends to कितना जीरो, ऐसा सीन किया होगा आपने, और limit जब इन्फिनाइट होता है तो one plus one by x to the power x is equal e, ये आपने देखा होगा। तो बस इसी फार्मूला को हमें यूज करना है। तो इसके लिए यहां पर देखिएगा limit h tends to zero, यहां टू एच है, ध्यान देना यहां टू एच है, तो हम इसको क्या करेंगे, टू एच मेकिंग करेंगे और टू का डिवाइड पावर में हम टू का डिवाइड टू का मल्टीप्लाई किए। ये देखो ये टू और ये टू कैंसिल होगा, आप पावर ला से, है ना, घातांक नियम से गुना करके देख लीजिएगा, घातांक नियम से गुना करके देख लीजिएगा, तो टू टू कट गया तो आपको कितना मिलेगा, वन बाई एच मिलेगा, मिलेगा। अब ये समझिए कि आपने ये जो फार्मूला है limit x tends to zero one plus x power one by x, इसको यूज किया। ये देखो one plus x to the power one by x ऐसा समझो, तो इसका मतलब ई और ये हो गया ई स्क्वायर। ये तो हुआ राइट limit. अब लेफ्ट limit चले, limit x tends to कितना zero minus f of x. अब इसका मतलब क्या होता है भाई, limit h tends to zero f zero minus कितना एच। क्या कीजिएगा, अब उसी में रखिएगा इसको भी, limit h tends to zero one plus two minus h और टू दी पावर एच के जगह माइनस एच तो माइनस वन अपॉन एच है ना, एक्स के जगह में। ये आपको मिल गया बच्चों। Limit h tends to zero, आप इसको राइट कर सकते हो माइनस टू एच, और देखिएगा आप इसको भी क्या कीजिए, वैसे ही माइनस टू एच बना दीजिए। क्यों? क्योंकि भाई आपको मालूम है दो का गुना दो का भाग किया आप, limit x tends to zero one plus x to the power one by x is equal exponential e होता है। अब यहां पर आपने ये दोनों तो इक्वल पा लिया, ये देखो तो ई तो ई स्क्वायर हुआ। तो इस प्रकार आपको क्या मिला, limit x tends to कितना जीरो प्लस, तीनों ही इक्वल आया, limit x tends to zero minus f of x is equal f of zero. ठीक, फलतः f x x is equal zero पर कंटिन्यूअस है, संतत है। तो बच्चों इसी ढंग से करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, निम्न फलन की सांतत्य की जांच मूल बिंदु पर कीजिए। क्या दिया है, f x is equal given है, दिया है x e to the power one by x upon one plus e to the power one by x. यदि x not is equal zero, zero यदि x is equal zero, तो हमें सबसे पहले क्या देखना होता है, डेफिनेशन, परिभाषा देखना होता है। यहां पर परिभाषा क्या बन गया, दिया है एफ जीरो is equal कितना जीरो। अब यहां पर क्या कीजिएगा, राइट limit और लेफ्ट limit निकालिए। तो limit x tends to कितना zero plus f of x is equal limit h tends to zero f कितना जीरो प्लस एच। अब देखिए not is equal है, एक्स not is equal दोनों इसी में यूज करेंगे। Limit h tends to zero, देखो एक्स को रिप्लेस, एक्स के प्लेस पर क्या रखिएगा, h one by e to the power one by h plus e to the power one by h. बच्चों अब बस यहीं पर ध्यान देना है, यहां पर है ना, मैं एक बार इधर राइट कर लेता हूं, limit h tends to zero h one plus e power one by h. तो यहां पर एच है तो कोई दिक्कत नहीं है, बट एच नहीं होता, ध्यान देना, नीचे यहां पर ओनली यहां पर e power one by h होता, one plus e power one by h. मैं यहां पर limit यहां प्लेस्ड करता, ये देखो, तो मुझे यहां पर मिलता इन्फिनिटिव, और ये infinitive upon one plus infinitive, ये होता अपरिभाषित।
यहां पर h है तो h तो जीरो कर देगा, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ करने की जरूरत नहीं है। वैसे ही आप यहां पर जानते हो प्यारे बच्चों, क्या जानते हो, वन बाई जीरो लिख देता हूं यहां पर, one by zero infinitive, one by infinitive zero, e power infinitive infinitive, e power minus infinitive zero, one plus infinitive infinitive, infinitive plus one infinitive, one minus infinitive minus infinitive, infinitive minus one infinitive. इस पूरे को याद रखिएगा बस, है ना, इसी पर डिपेंड है इस टाइप का क्वेश्चन। अंश व हर में e power one by h से भाग देंगे, क्या आएगा, h one upon e power one by h plus one, h tends to zero, h minus one by h plus one, zero upon e power minus one by zero plus one minus infinitive plus one. तो आपको राइट limit बच्चों क्या मिला, चलिए लेफ्ट में चलिए, ये देखो limit h tends to zero h e power minus one by sorry limit h tends to zero f zero minus h, limit h tends to zero minus h e power minus one upon h. क्या कीजिएगा, रखिए जीरो, ये आएगा इस प्रकार limit x tends to zero minus s zero plus f x is equal x tends to zero minus f x f of zero. फलतः f x x is equal zero पर संतत है। तो बच्चों मुझे उम्मीद है ये भी क्लास आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लग रहा है तो अपने दोस्तों को जरूर बताइए, कमेंट्स जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए प्यारे बच्चों। बस इसी ढंग से आपको क्या करना है, बनाते रहना है, ठीक। तो चलिए बच्चों बस यहीं तक रखते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।